हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका train enquiry पर। आज की ट्रेन जानकारी में उदयपुर सिटी से हिम्मतनगर डूंगरपुर के रास्ते असरवा अहमदाबाद के बीच में चलने वाली तीन नई ट्रेनों के बारे में है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि रेलवे की कोई भी लेटेस्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। इस पूरे अरावली सेक्शन की बात करूँ तो उदयपुर सिटी से डूंगरपुर हिम्मतनगर के रास्ते असरवा अहमदाबाद होते हुए दो सौ चौरानवे किलोमीटर का पूरा सेक्शन रहता है और 2017 से पहले गाड़ी संख्या उन्नीस चार सौ तरतालीस और चौवालीस जो मीटर गेज के रूप में चलती थी, रात्रिकालीन रेलवे सेवा का संचालन जो है वो पश्चिम रेलवे के द्वारा किया जाता था। 2017 के बाद से ये जो है वो ब्रॉडगेज अंडर कंस्ट्रक्शन था। फिलहाल जो है वो असरवा अहमदाबाद से दो जोड़ी डेमो ट्रेनें चल रही हैं, एक जो है वो असरवा से हिम्मतनगर और दूसरी असरवा से डूंगरपुर 180 किलोमीटर के सेक्शन पे चलती है। अब तीन नई और ट्रेनों का संचालन रेलवे बोर्ड के द्वारा किया जा रहा है, जिसकी समय सारणी जारी कर दी गई है। लेकिन ये तीनों ट्रेनें भी असरवा, जो कि अहमदाबाद जंक्शन से तीन किलोमीटर की दूरी पर वहीं से किया जाएगा। इसमें पहली ट्रेन का लेटर आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, टाइम टेबल बीस नौ सौ तिरसठ और चौंसठ इंटरसिटी रूप में शुरू की जाएगी। ये ट्रेन उदयपुर सिटी से रवाना होगी पाँच बजकर तीस मिनट पे और ये ट्रेन जो है वो डूंगरपुर हिम्मतनगर के रास्ते दस बजकर पचपन मिनट पे असरवा पहुंचेगी। वहां से वापसी करेगी दोपहर में दो बजकर तीस मिनट पे, रात को आठ बजे उदयपुर सिटी पहुंच जाएगी। डेली चलेगी जावर, जयसमंद रोड, रिखबदेव रोड, बच्छीवाड़ा, शामलीजा रोड, हिम्मतनगर और नंदोल के रास्ते ये ट्रेन सरदार ग्राम होती हुई जो है वो असरवा के बीच में चलेगी। बाकी स्टॉपेज आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। कोच कंपोजिशन के हिसाब से 22 कोच का कंपोजिशन रहेगा। तो 100% मेरा आइडिया है कि ये ट्रेन जो है वीरभूमि चित्तौड़ एक्सप्रेस, जो कि इंदौर से उदयपुर सिटी के बीच में वेस्टर्न रेलवे के द्वारा डेली चलाई जाती है रतलाम के रास्ते, इसी ट्रेन का किया जाएगा, जिसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। AC first class, AC two tier के दो, एसी थ्री टायर के पाँच, स्लीपर के आठ, चार साधारण श्रेणी व दो एसएलआर समेत चौबीस बाईस कोच रहने वाले हैं। तो गाड़ी संख्या उन्नीस तीन सौ उनतीस और तीस इंदौर से उदयपुर सिटी वीरभूमि चित्तौड़गढ़ एक्सप्रेस का एक्सटेंशन होगा। यही ट्रेन जो है वो इंदौर से गांधीनगर के बीच में चलने वाली शांति एक्सप्रेस के साथ जो है वो रैक शेयर करती है। दूसरी ट्रेन की बात करूँ तो ये ट्रेन भी जो है वो उदयपुर से असरवा के बीच में चलाई जाएगी, लेकिन इसका टाइम जो है वो पहली वाली ट्रेन के टाइम से रिवर्स रहेगा। यानी ये ट्रेन असरवा से सुबह चलेगी छः बजकर तीस मिनट पे, साढ़े बारह बजे पहुंचेगी उदयपुर, वहाँ से पाँच बजे चल के ये ट्रेन जो है रात को ग्यारह बजे जो है वो असरवा पहुँच जाएगी। और इस ट्रेन की बात करूँ तो ये ट्रेन जो है ये भी लगभग वही स्टॉपेज लेने सुपर फास्ट ट्रेन वो लेगी, लेकिन इस ट्रेन के जो है वो कोच कंपोजिशन थोड़ा सा अलग रहेगा। इसमें स्लीपर के दो, साधारण श्रेणी के चार, एसी थ्री टायर का एक, चेयर कार के दो, स्लीपर के तीन, बारह कोच रहने वाली है। और इस ट्रेन का जो कोच कंपोजिशन है वो मैच करता है जयपुर से उदयपुर सिटी के बीच में चलने वाली स्पेशल ट्रेन के साथ, जो कि जयपुर से सुबह चलती है। देखिए आप उसका कोच कंपोजिशन मैं आपको बारह कोच का दिखा रहा हूँ।
तो ये हंड्रेड परसेंट इसका भी मुझे पूरा पूरा यकीन है कि ये गाड़ी संख्या जीरो सत्तानवे इक्कीस और बाईस जयपुर से उदयपुर सिटी के बीच में जो बारह कोच की ट्रेन चल रही है फिलहाल चित्तौड़गढ़ के रास्ते स्पेशल के रूप में, इसी को रैक को चल के जो है उदयपुर से असरवा के बीच में चलेगी। अब तीसरी ट्रेन जो है ये चलाई जा रही है जयपुर से असरवा के बीच में, और ये ट्रेन जयपुर से चलने के बाद जो है वो अजमेर, भीलवाड़ा, चंदेरिया, मावली, उदयपुर सिटी, हिम्मतनगर, डूंगरगढ़ के रास्ते जो असरवा अहमदाबाद के बीच में डेली चलेगी। ये एक रात्रिकालीन सर्विस रहने वाली है जो कि जयपुर से रवाना रवाना होगी रोजाना सात बजकर पैंतीस मिनट पे, आठ बजकर पैंतालीस मिनट पे सुबह असरवा पहुंचेगी। वहां से ये ट्रेन छः बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होगा, सात बजकर पैंतालीस मिनट पर जयपुर पहुंचेगी। और इस ट्रेन की बात तेरह घंटे का जो है वो समय लेने वाली है। तो इसकी एवरेज स्पीड की बात करूँ तो ये भी लगभग पचपन किलोमीटर की रफ्तार से ऊपर रहेगी, क्योंकि अगर वाया आबू अगर आप जाते हैं तो उसमें डिस्टेंस 625 के आसपास रहती है, लेकिन अगर आप अजमेर से हिम्मतनगर यानी उदयपुर सिटी के रास्ते जयपुर से अहमदाबाद असरवा जाते हैं तो ये डिस्टेंस लगभग 720 किलोमीटर हो जाती है। तो ये छोटी सी जानकारी थी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। वीडियो से संबंधित कोई इंक्वायरी और सुझाव तो आप मुझे कमेंट करें। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूँ आपसे रेलवे किसी नई अपडेट में। जय हिंद।